नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है 13 मार्च के करंट अफेयर में। आप सभी को पता है कि इसमें हम डेली करंट अफेयर के फैक्ट भी रखते हैं, कुछ न्यूज़ भी रखते हैं और बैंकिंग अवेयरनेस जो आपके काम आती है बैंकिंग में या इंश्योरेंस में जो भी एग्जाम्स होते हैं जैसे कि ESIC और अभी जो भी होने हैं, ठीक है, उन सब में काम आता है। तो हम डेली बेसिस पे इकट्ठा करते हैं इसे और UPSC के जो MCQs होते हैं उन पर भी हम बात करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए, ठीक है। तो 13 मार्च का करंट अफेयर और एमसीक्यू आपको लास्ट में मिलेंगे। पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर देख लेंगे। तो सबसे पहली जो करंट अफेयर में आपको सबसे पहले जानना वो ये है कि गीतांजलि श्री एक बहुत बड़ी राइटर है, इनके द्वारा एक लिखी किताब है जिसका नाम है रेत समाधि। रेत समाधि को इंग्लिश में कर दिया गया है और उसको इंग्लिश में करने वाली का नाम है डेजी रॉकवेल। आप वो किताब वहां पे देख सकते हैं। डेजी रॉकवेल ने इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दिया है, है ना। और इन्होंने जब ट्रांसलेट किया तो आपको मैं बता दूं कि जो अब जब रेत समाधि हिंदी में है तो इंग्लिश में क्या कहेंगे, टॉम्ब ऑफ सैंड, ठीक है। और ये जो कहानी, ये जो किताब है गीतांजलि श्री ने जिसको लिखा था हिंदी में, तो उन्होंने इसे जो हम पार्टीशन जब हो रहा था ना हमारा, जब हिंदुस्तान पाकिस्तान जब अलग हो रहा था पार्टीशन, उस समय एक 80 साल की महिला जिसने अपने पति को उस पार्टीशन में खो दिया था और वो डिप्रेशन में चली गई थी, फिर वो अपने डिप्रेशन से वापस लौट करके निकलती है और अपने इस खोई हुई चीज़ का सामना करती, कैसे पाकिस्तान वापस जाती है और सामना करती कि मैंने जो खोया है पार्टीशन के समय। तो ये पूरी कहानी इसमें लिखी हुई है रेत समाधि में, इसी को इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया, अ, डेजी रॉकवेल ने। और ये जो किताब है दोस्तों इंटरनेशनल बुकर प्राइज में आ चुकी है और किसमें आई है अभी जीता नहीं, लेकिन 13 बुक लॉन्ग लिस्टेड जो होती हैं उनमें इसका नाम आ चुका है, ठीक है। तो इसमें लिखा ही हुआ है Tomb of Sand is among 13 books long listed for the International Booker Prize. तो आपको ये ध्यान रखना है रेत समाधि किताब किसकी है, है ना, और कहाँ ये आ चुकी है। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला है स्कॉच। मैं आपको बता दूं ये जो SKOCH है दोस्तों, इसका जो मुख्यालय न्यू दिल्ली में है और इसके जो चेयरमैन है वो समीर कोचर साहब हैं। ये क्या करते हैं दोस्तों, ये जितने भी राज्य होते हैं ना उनकी नंबरिंग, उनको रैंक देती है। रैंक कैसे दोस्तों, टोटल इन, इनके पास कई सारे पैरामीटर्स होते हैं कि भाई जो भी प्रोजेक्ट या जो भी वादे किए गए थे, यानी अब जैसे भी हो, जैसे कि यहाँ पर देखो एग्रीकल्चर में आपका राज्य कैसा कर रहा है, आप ट्रांसपोर्ट में आपका राज्य कैसा कर रहा है, ई गवर्नेंस कैसा है, ईज ऑफ डूइंग यानी बिजनेस करने की कितनी आज़ादी है वहाँ पर, है ना, बढ़ोतरी, महिलाओं की स्थिति, सब कुछ देखते हुए किसी भी राज्य को ये रैंक देता है। और आप देखिए जरा, आंध्र प्रदेश को लगातार दूसरी बार रैंक 1 में रखा गया है। इससे पहले भी ये आंध्र प्रदेश ही नंबर 1 था और इस बार की रिपोर्ट, रिपोर्ट में भी ये नंबर 1 है और ये हर साल ये रिपोर्ट निकाली जाती है। स्कॉच ग्रुप मैंने आपको बता दिया, 2021 की रिपोर्ट हम पढ़ रहे हैं, 2022 की भी आई नहीं है, वो बाद में आएगी, ठीक है दोस्तों। इसमें सब कुछ देखा जाता है। और अब देखिए टॉप 10 में तो बहुत सारे राज्य हैं, लेकिन आपको टॉप 5 बता देता हूं। तो आंध्र प्रदेश तो नंबर 1 हो गया, फिर आता है वेस्ट बंगाल, फिर उड़ीसा, फिर गुजरात, फिर महाराष्ट्र, और फिर आपको नीचे दिखेंगे आपको तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, ये सब के सब टॉप 10 में आते हैं, लेकिन मेन आपको आंध्र प्रदेश याद रखना है, समझ गए दोस्तों। तो याद रखिएगा स्कॉच जो है ये स्टेट ऑफ गवर्नेंस, यानी कैसी गवर्नेंस वहां रही है उस तरह की एक रिपोर्ट निकालता है, एक एनुअल रिपोर्ट है। समीर कोचर इसके चेयरमैन है, ठीक है साहब। अब अगले में बढ़ते हैं दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है, जो हमारा चार धाम प्रोजेक्ट है दोस्तों, चार धाम प्रोजेक्ट क्या है दोस्तों, आपको मालूम है उत्तराखंड में यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ, इनको इंटरलिंक करना है ऑल वेदर कनेक्टिविटी, मतलब हर माहौल में हर मौसम में उनके बीच में कनेक्शन बना रहे, ऐसा ना हो कि भारी बारिश हो रही है तो इन चारों के बीच में कनेक्शन टूट जाए। तो करीब करीब इनको जोड़ने के लिए 900 किलोमीटर की रोड बनाई जाएगी। ये वही पैनल है दोस्तों, ठीक है। तो चार धाम प्रोजेक्ट इसे कहा जाता है। तो इसी का जो है अब हेड किसको बनाया गया है, जो एक्स जज थे ए के सीरी। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक्स जज जो है ए के सीरी को इसका चेयरमैन या इसका हेड बना दिया है। और ये है दोस्तों, आपको मैंने बता दिया चार धाम प्रोजेक्ट, ठीक है। चलिए, वो ए के सीरी जी की फोटो है जो आप देख रहे हैं वहां पे। अब आप ये देख रहे हो, ये दोस्तों इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स की बात है, मतलब भारत के टोटल छह इंडियन एयरपोर्ट्स ऐसे हैं जिनको अवार्ड दिया गया है। किसके द्वारा दिया गया दोस्तों? ये एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल है ना, एयरपोर्ट्स काउंसिल इंटरनेशनल यानी एसीआई ने। क्या है एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी, मतलब कौन सा एयरपोर्ट कितनी सर्विस की कैसी क्वालिटी है, वहाँ पे सफाई स्वच्छता सब कुछ देखा जाता है वहाँ पे, ठीक है, सिक्योरिटी सब कुछ देखा जाता है। तो यानी कि क्या देते हैं वो एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी है ना। एक सर्वे किया था एशिया पैसिफिक पूरे रीजन में, तो हमारे भारत के टोटल छः एयरपोर्ट इसमें आए हैं। और मैं आपको बता दूं कि इसकी रैंकिंग अलग अलग होती है, जैसे किसी एयरपोर्ट में कितनी भीड़ भाड़ हुई है उसके हिसाब से किसी एयरपोर्ट को रैंक देते हैं। तो इन्होंने भीड़ भाड़ के हिसाब से एयरपोर्ट को अलग अलग किया है। तो सबसे पहले भीड़ आपको बताता हूँ, सबसे ज़्यादा भीड़ 40 मिलियन ट्रैफिक आता है। तो 40 मिलियन ट्रैफिक के हिसाब से, अब 40 मिलियन ट्रैफिक आप समझते हैं, अगर एक पूरे साल भर की बात है, पूरे साल भर में 40 मिलियन ट्रैफिक वाले कितने ऐसे एयरपोर्ट हैं, उनमें सबसे बेहतरीन किसने किया? तो उसमें हमारे इंडिया में सबसे बेहतरीन किया भैया दो एयरपोर्ट ने, मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने भी इसमें साल भर में 40 मिलियन पैसेंजर्स आए गए, और वहीं दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इन दोनों को 40 मिलियन पैसेंजर्स की ये ये सालाना वाले ट्रैफिक में ही बेस्ट अवार्ड दिया गया है, ठीक है। तो ये दो एयरपोर्ट हो गए, छह मैंने कहे आपसे, दो ये हो गए। और मैं आपको बता दूं कि मुंबई को लगातार पांचवी बार ये अवार्ड मिला है, ये भी इंपॉर्टेंट, मतलब छत्रपति शिवाजी टर्मिनल वाला जो ये, ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, इसे लगातार 40 मिलियन पैसेंजर्स को हैंडल करने सेफली, कोई दिक्कत ना आने में इस बार पांचवी बार ये अवार्ड मिला है। समझ गए दोस्तों आप सबके साथ, ठीक है। अब मैं आपको भीड़ कम करते चले आता हूं। देखिए अब थोड़े छोटे से शुरू करेंगे बड़े की तरफ। दो से पांच मिलियन में अगर आप देखोगे तो 205 मिलियन वाले ट्रैफिक में जिस एयरपोर्ट ने कमाल किया वो चंडीगढ़ एयरपोर्ट है। वहीं पांच से पंद्रह मिलियन ट्रैफिक वाले पैसेंजर्स में जिन्होंने बहुत अच्छा किया वो कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, तो ठीक है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल और कोचिन इंटरनेशनल, ये पांच से पंद्रह मिलियन, तो ये दो हो गए। चालीस मिलियन में दो बताए थे वो चार हो गए, दो से पांच में एक बताया चंडीगढ़, ठीक है, तो दो दो चार ये पांच, ठीक, और एक बचा आपका तो वो है दोस्तों पंद्रह से पच्चीस मिलियन वाले में, और ये है राजीव गांधी जो कि हैदराबाद में है, ठीक है दोस्तों। तो ये थे वो इंटरनेशनल एयरपोर्ट जिसको मिला है, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब आपको मालूम है कि मध्य प्रदेश में total drone school drone school पांच ड्रोन स्कूल बनाने का चल रहा है, ठीक है। तो अब पहला का जो है उद्घाटन हो चुका है, आप देख रहे हैं ना, ड्रोन उड़ रहे होंगे, ठीक है। तो कहाँ हुआ है दोस्तों? ग्वालियर में। और ऐसे पांच जिले पहले से चुन लिए गए हैं जहां पे ड्रोन स्कूल बनने वाला है। ग्वालियर में हो गया, और ये ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने भी इसका उद्घाटन किया, साथ में शिवराज सिंह चौहान भी थे। अब आपको मालूम है दोनों भाजपा में ही है, ठीक है।
और ज्योतिरादित्य सिंधिया जी अब यूनियन सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा चार जिले कौन कौन से मैं बताता हूँ, भोपाल में एक बनेगा, एक इंदौर में बनेगा, एक जबलपुर में बनेगा और एक सतना में बनेगा, ठीक। तो चार जगह इसको बनना है। चले अब आगे चलते हैं। अब देखिए ISRO young scientist programme to select 150 school. देखिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि अटल इनोवेशन मिशन है और अटल इनोवेशन में ही एक आता है Atal tinkering labs. Atal tinkering labs क्या है आपको पता है कि एक होती है वर्चुअल रियलिटी, एक होती है ऑगमेंटेड रियलिटी। वर्चुअल रियलिटी में क्या होता है कि आप देखते हो ना, आप ऐसे गेम में पहुंच जाते हो, ठीक है। तो वर्चुअल रियलिटी ऑगमेंटेड रियलिटी में आपको थोड़ा सा डिफरेंस बताता हूँ। वर्चुअल में क्या होता है, आप गेम में पहुंचते हो, और ऑगमेंटेड में क्या होता है कि गेम आप में पहुंच जाता है, मतलब आपके आसपास का जितना वातावरण है ना सब कुछ गेम बन जाएगा, है ना। आपको सामने वो बंदा तो दिखेगा लेकिन उस बंदे को किसी और तरीके से वहां पे पेश कर देगा, ठीक है। तो अब मैं बता दूं आपको कि तो इस तरह की ट्रेनिंग चल रही है ऑलरेडी। तो ये जो टिंकरिंग लैब मैंने आपसे कहा ना, टिंकरिंग लैब में क्या करता है, जितने भी शिक्षक हैं जो पढ़ाते हैं या फिर जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सबको अब वर्चुअल रियलिटी से छोड़ करके ऑगमेंटेड रियलिटी के बारे में भयंकर ट्रेनिंग दी जा रही है, क्योंकि अब धीरे धीरे डिजिटल चीज़ें बढ़ रही हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सब कुछ बढ़ रहा है, इसलिए ट्रेनिंग भी उस पर बढ़ रही है। तो अटल इनोवेशन मिशन आपने सुना होगा, उसी के तहत अटल टिंकरिंग लैब्स बनाई जा रही हैं। और ये जो इसरो है ना, मैंने यहाँ पे ये बात क्यों कही, क्योंकि इसरो ने बोला है कि हम सौ बनाएंगे, सौ को इसने गोद ले लिया, मतलब यही फंडिंग करेंगे। इसमें होगा क्या दोस्तों, इनके काम का क्या है, ये जो है ये किस लिए बनाया जाता है, अटल टिंकरिंग लैब कहाँ बन रही है, स्कूलों में बन रही है, केंद्रीय विद्यालय में, नवोदय विद्यालय में, जितने भी सेंट्रल स्कूल सब में बन रही है, प्राइवेट में भी बनेगी। तो उसमें से क्या होगा, अगर इसरो ये लैब ले लेगा तो लैब में क्या होगा, जो प्रैक्टिकल नॉलेज है वो उनको सर्व कर पाएगा। तो बच्चों को अगर पहले से ही पता होगा रॉकेट ये होता है, इस डायरेक्शन में उड़ता है, फोर्टी फाइव डिग्री, दुनियादारी सब कुछ अगर समझ में आ जाएगा तो बड़े होते होते उन्हें और कैरियर जो है अपना क्लियर हो जाएगा, समझ गया आप? तो इसरो ने इससे हट करके यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम भी शुरू किया है। इसमें लगभग नाइन्थ क्लास के बच्चे लिए जाएंगे और डेढ़ सौ बच्चे ऐसे सिलेक्ट किए जाएंगे जिनको ये शिक्षा देंगे, ठीक है। तो नॉलेज ही देना है स्पेस टेक्नोलॉजी के बारे में, स्पेस साइंस के बारे में। इसका नाम ही है युवा विज्ञानी, युवा विज्ञानी कार्यक्रम, ठीक। चलिए अब देखते हैं यहां पर देबाशीष पंडा, अब इसको पांडा कहना पंडा कहना ये आप पे छोड़ रहा हूं, है ना, देवाशीष पंडा जी। तो दोस्तों इनको अपॉइंट किया गया है एडाई का चेयरपर्सन। देखिए एडाई क्या है मैं आपको बता देता हूँ, ये इंश्योरेंस सेक्टर के रेगुलेटर है, मतलब जितने भी इंश्योरेंस कंपनी है ना उसके रेगुलेटर है। <laughs> सो मत परेशान मत हो, वो ऐसा सरनेम है ना उनका, तो इसलिए, ठीक है। तो याद रखिएगा इंश्योरेंस सेक्टर, जितने भी इंश्योरेंस सेक्टर हैं जो भी आपको इंश्योरेंस प्रोवाइड कराते हैं तो उनको कंट्रोल करने वाली कोई तो अथॉरिटी होगी, जैसे सेबी है, security exchange board of India है ना, वो भी तो एक चीज़ कंट्रोल, आरबीआई बैंकों को कंट्रोल करती है, इस तरह से इंश्योरेंस को कंट्रोल करने वाली भी कोई कंपनी होनी चाहिए। जैसे आपने देखा होगा कि टेलीकॉम कंपनी को कौन कंट्रोल करता है, ट्राई करता है, आपने सबने सुना होगा उसके बारे में, है ना, telecom regulatory authority of India आपने सबने सुना। इस तरह से insurance regulatory and development authority of India भी है जो इंश्योरेंस सेक्टर को करती है। तो इसी के जो उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस हैं देबाशीष पंडा, इनको बनाया गया है, ठीक है। चलिए भाई आगे चलते हैं।
भाई पेटीएम, दोस्तों देखो सब जानते हो पेटीएम आप भयंकर यूज़ करते हो, पेटीएम वॉलेट तो आप चलाते थे। देखिए पेटीएम पहले जो था ना, आप स्कैन कर रहे थे, पे कर रहे थे, वो अलग चीज़ है। अब पेटीएम बैंक भी है, 2017 में बैंक खुला था, आपको पता होगा, ठीक है। तो 2017 से इनके पास करीब करीब 6 करोड़ कंज्यूमर जुड़े, कस्टमर इनसे जुड़े। लेकिन अभी अभी हाल ही में आरबीआई ने इनको मना करा है कि अब आप एक भी कस्टमर ऐड नहीं करोगे। अब ऐसी क्या वजह हुई, अब आरबीआई कैसे ये घोषित कर सकता है? देखो दोस्तों, आरबीआई सब कर सकता है क्योंकि आरबीआई सेंट्रल बैंक है और उसके जो भी बैंक आप खोलोगे वो तो रजिस्टर्ड वहाँ होगी, चाहे शेड्यूल्ड हो चाहे अनशेड्यूल्ड हो, कमर्शियल हो नॉन कमर्शियल हो, व्हाटएवर, ठीक है। अब बात है कि एक एक्ट के तहत ये सारा काम होता है, मैं आपको बता दूं, और ऐसा नहीं है कि इन्हीं को रोका गया है। देखिए कब रोकती है इन्होंने क्लियर नहीं किया, लेकिन इस बारे में मैं आपको बताता हूं। जो एक्ट कहता है ना, उन्नीस सौ उनचास का एक एक्ट है आरबीआई का, उसके तहत उसमें 35 ए एक धारा है, उसमें लिखा हुआ है कि आरबीआई किसी भी बैंक पर जो है रोक लगा सकती है नए। अब इसमें साफ मना किया, और इससे पहले एचडीएफसी में भी रोक लगाई थी। वो क्या कर रहे थे, नए क्रेडिट कार्ड्स ला रहे थे, है ना, डिजिटल प्रोग्राम से जुड़े हुए नए नए चीजें लेकर के आ रहे थे, उन सब पर रोक लगा दी थी कि ना ही आप न्यू क्रेडिट कार्ड लाओगे ना कुछ। एचडीएफसी बैंक में पूरा रोक लगा दी थी। लेकिन अभी मैं आपको करंट अफेयर पढ़ाऊंगा, अब उन्होंने अपने जो रिस्ट्रिक्शन थे उसको लिफ्ट कर लिया, अब हटा लिए, अब वो न्यू क्रेडिट कार्ड भी कर सकते, सब कर सकते। क्यों क्यों मना कर रहे हैं? क्योंकि उन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं आप कस्टमर्स के जो डिपॉजिटर्स के जो पैसे हैं वो खतरे में, तभी वो ऐसे काम लेता है। और यही उनके एक्ट में, उनके कानून में लिखा हुआ है कि जब जब आरबीआई को लगेगा कि जो डिपॉजिटर्स हैं, जो कंज्यूमर्स हैं, जो कस्टमर्स हैं, उनके पैसे खतरे में आ रहे हैं, तो वो ऐसे लेंगे। जैसे येस बैंक में आपने देखा होगा बहुत बड़ा घाटा हुआ था, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि पेटीएम वॉलेट अलग चीज़ है, पेटीएम बैंक अलग चीज़ है। पेटीएम वॉलेट, ये देखो, ये जो ये नाम देख रहे हो आप, विजय शेखर शर्मा, ये शर्मा जी पेटीएम के बैंक में इक्यावन प्रतिशत इनकी हिस्सेदारी है, लेकिन पेटीएम वॉलेट में कुछ नहीं है। पेटीएम वॉलेट में इनका दस परसेंट हिस्सेदारी है। अब आप समझ रहे हैं, एक पूरे बैंक में एक इंसान का आधे से ज्यादा परसेंट होना खतरे से कम नहीं होता है। यही येस बैंक में भी था, फिर देखो जब डूबा तो सब शेयर बेच करके सब भग गए थे, समझ गए। तो आरबीआई को कहीं ना कहीं ये खतरा लग रहा है। और ऊपर से यहाँ पे केवाईसी भी अच्छे से इनके बैंक में नहीं हुई है। दो हज़ार सत्रह में ये बैंक खुला था लेकिन केवाईसी सही से नहीं की गई है। अब इनको कहा गया है कि जब तक आप अच्छे से ऑडिट नहीं करवाएंगे अपनी सब कुछ, हम आपके ऊपर सैंक्शन नहीं हटाएंगे। तो एक ऑडिटर भी जाएगा इनके पास, उसकी रिपोर्ट जब आ जाएगी तब आरबीआई इनको छोड़ेगा, समझ गया, तब ये नए कंज्यूमर्स इसमें ऐड कर पाएंगे। और अभी मैं आपको दिखाता हूं, ये देखो यहाँ पर ये है वो एक्ट पैंतीस ए, ये धारा जो लिखी है यहाँ पे, है ना, और इस एक्ट के तहत काम करता हूँ। यहाँ पे लिखा है देखो, पब्लिक इंटरेस्ट में आरबीआई कुछ भी डायरेक्शंस दे सकती किसी भी बैंक को, ठीक है। अभी आपको सुनना, ये एचडीएफसी देखो लिखा है ना, आरबीआई ने लिफ्ट कर लिए अपने रिस्ट्रिक्शन, हटा लिए। अब उनको कहा है कि अब आप डिजिटल अपना प्लान जो है शुरू कर सकते हो, नए नए क्रेडिट कार्ड्स जो है वो, ये देखो न्यू क्रेडिट कार्ड अपने लॉन्च कर सकते हो। तो इन पे लगा था तो इन्होंने दे दिए ऑडिट, अपना पूरा हो गया, खत्म हो गया मामला, समझ गए। तो ऐसे, और ऐसा नहीं मास्टर कार्ड पे भी उन्होंने सैंक्शंस लगाए थे। तो आरबीआई का यही काम है, उसको यही देखना। और अब जब येस बैंक का जब से मामला हुआ है, वो पूरा पैसे लेकर के भागे थे, पूरे लुटी हुई पब्लिक थी, तब से ये काम होने शुरू हो गए, ठीक है दोस्तों। तो अच्छी बात है, ठीक है। और आरबीआई लगातार काम कर ही रही है हर चीज़ में।
चलिए साहब अब आते हैं यहाँ पे सोली सोराब जी को। देखो साहब, ये बहुत बड़े अटॉर्नी जनरल थे। अटॉर्नी जनरल का मतलब है दोस्तों ये भारत सरकार के वकील है, भारत सरकार की वकालत करते हैं सुप्रीम कोर्ट में, यानी भारत सरकार के ऊपर कोई इल्जाम कर दे, जैसे मान लो आपको इल्जाम करना हो कि नहीं नहीं ये सही नहीं किया भारत सरकार ने, तो भारत सरकार, अब मोदी जी खुद तो नहीं आएंगे ना, भारत सरकार तो वही है, तो वो क्या करेंगे, अपने वकील रखते हैं, तो उस तरह के वकील को अटॉर्नी जनरल कहते हैं। और आप देख रहे हैं ये जो अटॉर्नी जनरल है सोराब जी, ये दो बार अटॉर्नी जनरल रहे हैं। अब इनका नाम क्यों आ रहा है सोराब जी, ऐसी क्या बात हो गई, ये गुजरात में ही पैदा हुए थे, मिडिल स्कूल में पढ़े थे, इनका एक पैर खराब था, ये भी मैं आपको बता दूं, इनके पिताजी 19 साल, जब ये 19 साल के हुए तब उनका देहांत भी हो गया। ये एक पार्शियन लॉयर हैं, लेकिन कैथोलिज्म में बिलीव करते हैं, है ना, इनकी मतलब समझ रहे हैं, एक लॉयर थे, लेकिन कहाँ अटॉर्नी जनरल बनने की बात आ गई जब, तो ये बहुत खतरनाक लॉयर, इनकी दलीलें इतनी शानदार होती थी कि पलट के जवाब नहीं आता था, ठीक है। तो इनके ऊपर किताब लिखी है चंद्रचूड़ जी ने, अभिनव चंद्रचूड़, ये भी एक एडवोकेट है, ठीक है, सबके आइकन है अटॉर्नी जनरल जी, ये जो है दो बार बन चुके हैं ये। इन्होंने काम क्या किया था मैं आपको, ये देखिए यहाँ पे एक फोटो देख सकते हो आप इनकी, एक छोटी सी, है ना, कम उम्र वाली, है ना। अब देखिए इनका क्या है मामला कि इन्होंने 1977 में जो आज भाजपा कहते हो ना जिसे आप, वो पहले जनता गवर्नमेंट थी, तो जनता गवर्नमेंट के बिहाफ में सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने दलीलें पेश की थी और जीत भी गए थे, समझ गए, कांग्रेस को डिफीट किया था सुप्रीम कोर्ट में, इसीलिए इनके ऊपर किताब लिखी गई है। तो इनकेस अगर आपको लॉ वगैरह की थोड़ी जानकारी चाहिए तो ये किताब जरूर पढ़िएगा, क्योंकि दलीलें उसमें दी गई होंगी, इनकी पूरी लाइफ बताई गई है, अप्स एंड डाउन्स, है ना, दिख रहा होगा आपको। चलिए भैया आगे चलते हैं यहाँ पर। अब दोस्तों UPSC क्वेश्चन आ गए, जैसे कि मैंने आपसे हमेशा कहा है, तो आपको बताना है, पहला क्वेश्चन है, ठीक है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। दो कथन यहाँ पे दिए हुए हैं, इनमें से आपको ये बताना है कि कौन से सही है। तो केवल एक सही हो तो पहला, दूसरा सही हो तो दूसरा, दोनों सही हो तो दोनों सी वाला, और दोनों गलत हो तो डी वाला, ठीक है। पहला हमारा क्या है ऑप्शन यहाँ पर कि सूक्ष्म वित्त क्षेत्र, परेशान मत होना, सूक्ष्म मतलब स्मॉल, वित्त मतलब फाइनेंस, क्षेत्र मतलब अब आप समझ गए होंगे, ठीक है। यहाँ पे इंस्टीट्यूशन से है, है ना, इंस्टीट्यूशंस, और ये आपके उद्योग। आसान भाषा में आपको समझा दूं, देखिए क्या हुआ है कि अभी हाल ही में कोरोना के टाइम पे भी एमएसएमई आप सभी जानते हो, सूक्ष्म मध्यम मझोले उद्योग, इनको इन्होंने ही हमारी इकोनॉमी बचाई थी, क्योंकि छोटे छोटे बड़े बड़े तो सब बंद हो गए थे, आपको पता है कोरोना काल के चलते, छोटी छोटी चीज़ों ने ही हमारे इकोनॉमी को बढ़ाया था। तो इनका कितना योगदान रहा परसेंट वाइज और कितना इनका योगदान रहा पैसों वाइज, बस वही यहाँ पे पॉइंट लिखा हुआ है। तो ऊपर आप जो देख रहे हैं ना, सूक्ष्म वित्त क्षेत्र ने भारत के सकल मूल्यवर्धन मतलब कितना इकट्ठा करने में लगभग बीस प्रतिशत का योगदान दिया है। क्या ये सही है ये गलत है ये बताना है कि मतलब बीस प्रतिशत का योगदान मिला है। और दूसरा ये जो सूक्ष्म वित्त उद्योग थे, ये मैंने बताया ना छोटे मझोले, जैसे इसमें महिलाएं थी जो का, कांच का काम कर रही थी, खिलौनों का काम कर रही थी, सैनिटाइजर्स की बोतल पैक कर रही थी, मास्क बना रही थी, आपने देखे होंगे छोटी छोटी चीज़ें बहुत सारी हुई हैं, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि सकल ऋण पोर्टफोलियो 25 ट्रिलियन रुपए रहा, मतलब इनके पास जो ऋण जो पोर्टफोलियो है वो 25 रहा। तो आपको मैं बता दूं कि दोनों के दोनों जो है ये गलत है, क्योंकि यहाँ पर जहाँ पे आपको 20 परसेंट दिख रहा है ये एक्चुअली में 2 परसेंट है, और जो आपको 25 ट्रिलियन दिख रहा है वो 2.5 है। तो मतलब परसेंट वाइज 2 परसेंट है और पैसों वाइज 2.5 ट्रिलियन है, समझ गए, यही अंतर दोस्तों। बस मैंने क्या किया यहाँ पे जीरो और पॉइंट हटा दिए आपके लिए।
समझ गया होगा आप मेरी बात, है ना, आंसर डी, तो यही वहाँ यहाँ पे लिखा हुआ है। चलिए ठीक है, ये पीडीएफ आपको मैं दे दूंगा, आप चिंता मत करो। टेलीग्राम जो है हमारा ऑफिशियल है ना, उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है, ऑफिशियल टेलीग्राम पे। अब आपको बताना दोस्तों, जंगल की आग के बारे में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। जंगल की आग, ठीक है, ये भारत के संदर्भ में पूछा गया है ना। भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट, जो भारत की वन की स्थिति की रिपोर्ट आती है 2019 के अनुसार, ये पॉइंट है, आपको बताना है इनमें से कौन से सही उत्तर का चयन करिए, केवल एक, दो, दोनों सही या दोनों गलत, ठीक है। तो पहला है कि इस रिपोर्ट के अनुसार 2019 के अनुसार पूर्वोत्तर, पूर्वोत्तर आप समझते हैं ना, पूर्वोत्तर, पूर्व, उत्तर, उत्तर और पूर्व, यानी कि हमारे जैसे कि उत्तराखंड, यूपी, ये सब पूर्वोत्तर राज्य हो जाते हैं हमारे, ठीक है। पूर्व उत्तर और मध्य भारत के क्षेत्रों के वन, पूर्वोत्तर और मध्य प्रदेश की बात होगी, मतलब पूरा ऐसा उत्तराखंड, यूपी ऐसे पूरे चलते चले आओ आप, ठीक है। तो वन आग के लिए सबसे संवेदनशील क्षेत्र है, मतलब बहुत जल्दी आग लग जाती है। दूसरा पॉइंट, भारत में मार्च और अप्रैल के दौरान जंगल की आग की सूचना सबसे अधिक मिलती है, मतलब ऐसा मालूम चलता है कि मार्च और अप्रैल में बहुत शिकायत आती है कि भाई जंगल में आग लगी गई है, ठीक है। तो जब ज़मीन में बड़ी मात्रा में सूखी लकड़ी, लॉग या मृत पत्तियां, मरी मरी हुई पत्तियां जो रहती है, डेड वाली, स्टंप हो गई तो सूखी, ये सब रहता है, तो ये सब होता है। तो बताना आपको सही क्या है, तो मैं आपको बता दूं इसके दोनों आंसर बिल्कुल सही है, एक और दो, ठीक है। इसी रिपोर्ट में एक आ गया था, बिल्कुल सही बात दोस्तों। पूर्वोत्तर और मध्य भारत में बहुत ज़्यादा आग लगती है और इसकी बहुत ज़्यादा शिकायत आती है, और मार्च और अप्रैल में आते हैं, सूखी लकड़ी वगैरह सब होता है, क्योंकि गर्मी का माहौल होता है, ठीक है। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। और याद रखिएगा ये वन स्थिति रिपोर्ट 2019 की बात है। ईंधन दोस्तों, अब आपने सुन लिया होगा नितिन गडकरी साहब को और मोदी साहब को भी सुना होगा आज के डेट में। मोदी साहब ने क्या बोला, ये सभी स्टूडेंट के लिए सबने सुना है, कहाँ है वो जो मेला महाकुंभ लगा हुआ है ना सरदार पटेल स्टेडियम में, है ना, वहाँ अहमदाबाद में जहाँ पर वो है अभी, ठीक है, कहाँ, गुजरात में। उन्होंने क्या बोला कि भाई शॉर्टकट मत अपनाइए, सक्सेसफुल होना है तो लॉन्ग टर्म के लिए सोचिए और लॉन्ग टर्म ही खुद को इन्वेस्ट करिए, है ना, तभी सक्सेसफुल होंगे आप। ये तो सभी को कहा उन्होंने। ये इसलिए कहा उन्होंने क्योंकि जहाँ पे जब उन्होंने जो खेल महाकुंभ की शुरुआत उन्होंने की, उन्होंने की थी 2010 में, तब उसमें भागीदार थे तेरह लाख और अब उसमें भागीदार हो गए पचपन लाख, ठीक है, बहुत बड़ी बात है। और इतना ही नहीं, नितिन गडकरी जो है हमारे, आपको मालूम है रोड एंड ट्रांसपोर्ट जो यूनियन मिनिस्टर हैं, उन्होंने साफ साफ कह दी कि अगले छः महीने में जो है फ्लेक्स वाले ईंधन जो गाड़ियों में आने लगेंगे। फ्लेक्स वाले ईंधन का मतलब ये होता है दोस्तों कि गैसोलीन के साथ इथेनॉल मिला दिया जाएगा या गैसोलीन के साथ मेथेनॉल मिला दिया जाएगा, समझ गए। इससे क्या होगा कि ईंधन पर जो ये जो है ना फॉसिल फ्यूल वगैरह जो हम पेट्रोल वगैरह इसका इस्तेमाल, इसका इसकी जो चीज़ें हैं वो कम हो जाएंगी, समझ गए। तो क्योंकि देखिए साफ साफ है कि यूक्रेन संकट के बाद से आपको मालूम है कि पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, तो मोदी जी ने ये चीज़ कह दी कि भैया ऐसा है कि ये देखो कि हम अपने से क्या बना सकते हैं, कोशिश करो ये ना। रक्षा में आपने देख ही लिया, साफ साफ उन्होंने कह दिया, पूरी रिपोर्ट मंगाई, बताइए क्या है। और रक्षा के मामले में तो आत्मनिर्भर बनाओ, उन्होंने साफ बोला जो हो सके सब करिए, मोदी जी ने साफ ये चीज़ कह दी है, ठीक है, कि रक्षा के मामले में बिल्कुल आत्मनिर्भर, मतलब इसमें कोई भी टॉलरेंस नहीं होना चाहिए, किसी से भी निर्भरता नहीं होनी चाहिए, इसको हम करना है। अब क्या हो सकता है वो देखेंगे बाद में। तो ईंधन पर मैंने बात कही आपसे, ईंधन सेल की बात दोस्तों चल रही है। अब देखो सब कुछ चल रहा है भाई, अब आपको मालूम बैटरी चलने लगी है तो बैटरी का ही है ये ईंधन सेल, बैटरी तो ही एक तरह की। तो ईंधन सेल टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, यानी कि फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी। तो आपको बताना है कि फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी स्वच्छ तरीके और प्रभावी ढंग से बिजली उत्पन्न करने के लिए हाइड्रोजन की रासायनिक ऊर्जा पर निर्भर करती है। मतलब ये क्या, ये एक ऐसी बैटरी है जो हाइड्रोजन के केमिकल एनर्जी पर डिपेंड करती है, हाइड्रोजन केमिकल एनर्जी पर डिपेंड करती है। दूसरा, ईंधन सेल वाहन परिवहन के सबसे स्वच्छ साधनों में से है क्योंकि वे कोई ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन, ग्रीन हाउस आपको सबको पता होगा, कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, दुनियादारी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो अब क्या ये सेल ऐसा नहीं करता है? तो ये याद रखिए दोस्तों, वाकई में अगर वो सेल है तो ये सब वो नहीं करेगा। तो इसके दोनों आंसर सही है, पहला और दूसरा सी, ठीक है। यानी ये बिल्कुल स्वच्छ तरीके के प्रभावी ढंग से बिजली उत्पन्न करने के लिए हाइड्रोजन की रासायनिक ऊर्जा पर निर्भर करता है और ये कोई भी जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं देता है, ठीक है। अब आप देख रहे हैं ना, ये बिजली उत्पन्न करेगा और बिजली से तो क्या नहीं चल सकता, गाड़ी चला लो, क्या नहीं चला लो आप, समझ गए। तो देखिए अब क्या होता है आगे, ये सब इसीलिए पढ़ाए जा रहे हैं आपको, ये सब इसीलिए आ रहे हैं। देखिए मैं आपको क्या करता हूँ, टेक्नोलॉजी भी नहीं छोड़ता, इकोनॉमी भी नहीं छोड़ता, कुछ भी नहीं। अब आपको मालूम है UPSC लेवल को मेंटेन करता हूँ मैं। अब दोस्तों चौथा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा घटक मौद्रिक नीति अकाउंटिंग का भाग नहीं है? देखो मैं दोस्तों एक चीज़ आपको बहुत क्लियर कर दूं, आपको मालूम है कि या तो हमारे यहाँ महंगाई बढ़ती है, महंगाई बढ़ने का मतलब इन्फ्लेशन होता है, या तो हमारे यहाँ महंगाई बिल्कुल कम हो जाती है जिसका मतलब डिफ्लेशन होता है। जब महंगाई बढ़ती है तो आपको मालूम महंगाई कब बढ़ती है? जब पैसा बहुत होता है मार्केट में। और कब आती है यहाँ पर महंगाई कम कब हो जाती है? बिल्कुल जब जीरो पे हो जाए, तो इसे कहते हैं जब पैसा बिल्कुल मार्केट में नहीं होता। तो पैसे का ही फ्लो है सारा, तो पैसे के फ्लो को मेंटेन करने के लिए एक गवर्नमेंट सरकार भी कुछ कर सकती है और वहीं पर आरबीआई भी कुछ कर सकती है। तो आरबीआई भी कुछ पॉलिसी के तहत ही ऐसा करती है। अब आपने देखा होगा कि अब खैर इसमें ज़्यादा नहीं जाऊंगा वरना इकोनॉमी ही यहाँ पर पूरी शुरू हो जाएगी कि क्या है। अभी के लिए इतना समझ लीजिए कि दो तरह की नीतियाँ निकाली जाती हैं, ठीक है, पॉलिसी निकाली जाती है। एक होती है मोनेटरी पॉलिसी, एक होती है फिस्कल पॉलिसी, ठीक है। फिस्कल पॉलिसी मतलब राजकोषीय वाली जो नीति होती है वो होती है, और मोनेटरी पॉलिसी आप देख रहे हैं जैसे हिंदी में मौद्रिक नीति कहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आरबीआई निकालता है मौद्रिक नीति यानी कि मोनेटरी पॉलिसी, और इंडिया की जो गवर्नमेंट है वो निकालती है आपकी फिस्कल पॉलिसी यानी कि राजकोषीय नीति। समझ गए आप सभी के सभी? तो इस तरह से काम चलता है। अब आप सुनिए, अगर आरबीआई की मौद्रिक नीति है तो मौद्रिक नीति में आपको ये बताना है कि कौन सा भाग नहीं है। चार ऑप्शन दिए, repo rate, repo rate, reverse repo rate, आपको मालूम है ये सब के सब मॉनेटरी पॉलिसी के पास होता है क्योंकि ये सब आरबीआई ही करता है, ठीक है। तो ये उसी का काम है, बैंक रेट भी उसी का काम है, ठीक है। और उपकर, अब ये कर वगैरह किसमें आता है दोस्तों? ये तो गवर्नमेंट का काम है, है ना। टैक्स लगाना घटाना ये सब तो किसका काम होता है? ये तो इंडियन गवर्नमेंट करती है ना कि टैक्स से लिया नहीं लिया, संचित निधि से उनका मामला होता है, ये तो आपको पता होगा थोड़ा बहुत, नहीं भी पता तो हल्का सा आइडिया देखिए, हल्की सी भी चीज़ अगर आपको पता है तो आप आराम से एक ऑप्शन चुन सकते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि रेपो रेट, बैंक दर, और यहाँ पर देखिए ओपन मार्केट ऑपरेशन। अब ये मार्केट ऑपरेशंस वगैरह ये जितने भी काम होते हैं आरबीआई को सौंपे जाते हैं, ठीक है। तो याद रखिए रेपो रेट, बैंक रेट और ओपन मार्केट ऑपरेशन, ये सब कुछ मॉनेटरी पॉलिसी जुड़े हुए हैं। कौन सा नहीं जुड़ा है? उपकर, क्योंकि कर, उपकर ये सब कुछ किसमें आता है? ये आता है राजकोषीय नीति में, यानी कि फिस्कल में, ये सरकार करती है, और ये बाकी के जो ए, बी और डी हैं ये आपकी आरबीआई करती है। समझ गए? तो इसका आंसर पूछा है ना, नहीं है, कौन सा भाग नहीं है आपके मौद्रिक का, तो उपकर नहीं है, सी।
साहब, ये देखिए, ठीक, चलिए आपको समझ में आ गया होगा, मैं अब समझाऊंगा आपको कभी इकोनॉमी अच्छे से, ठीक है। अब देखिए एक बड़ी प्यारी चीज दोस्तों, हट्टी समुदाय, हट्टी समुदाय ये पूछा है कि इसको अभी हाल ही में अनुसूचित जात, जनजाति, अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी यानी शेड्यूल्ड ट्राइब, तो का दर्जा देने की मांग हो रही है इसको। ये जो हट्टी समुदाय दोस्तों ये कहाँ है आपको ये बताना है। अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, ये तो ये दोस्तों हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है, ये हट्टी समुदाय और ये एसटी है, ठीक है। इनको एसटी का टैग देने की बात चल रही है, केंद्र सरकार के पास अभी ये मामला गया हुआ है, अभी अब वहाँ से जब मंजूरी मिलेगी तो इनको बना दिया जाएगा ना, इनको एसटी घोषित कर दिया जाएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों कि जनजाति जहाँ पे रहती है, अब आपको वो एरिया मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। ये जनजाति जहाँ पे रहती है वो सिरमौर है, हिमाचल प्रदेश का सिरमौर है, सिरमौर के ट्रांसगिरी एरिया में है, ठीक है, ट्रांसगिरी एरिया। अब आपको एक चीज़ बताता हूँ, सिरमौर के पास एक गिरी नदी है, ठीक है, गिरी नदी। ये जो गिरी नदी है दोस्तों ये सबसे बड़ी नदी है और ये कहाँ से निकलती है? शिमला, शिमला सबने सुना होगा, ठीक है। शिमला जिले के पास एक कोट खाई जुब्बल की कुप्पड़ पहाड़ियाँ, नाम है कुप्पड़ पहाड़ियाँ, तो वहां से निकलती है ये, ठीक है, और सिरमौर में जाती है, फिर वहां की सबसे बड़ी नदी है, और यहाँ से बहते हुए पूरे दक्षिण पूर्व दिशा में जाते हुए अंत में जाकर के पावटा साहिब के पास यमुना में मिल जाती है, यानी यमुना की सहायक नदी है, याद रखिएगा। कौन सी? गिरी नदी, यमुना की सहायक नदी। क्वेश्चन ये आ सकता है आपके पास, ठीक है, बताना आपको यही चाह रहा था। और याद रखिए कोटखाई, क्योंकि अभी अब उठा है मामला एसटी का, तो क्यों बनाने में लगे हुए हैं एसटी बनाने में, तो बनी बात है वो एरिया इंपॉर्टेंट होगा, तो एरिया इंपॉर्टेंट है तो नदी इंपॉर्टेंट है, फिर ज्योग्राफी इंपॉर्टेंट हो गई, फिर सब चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है दोस्तों। बस बाकी इतनी थी बात इसमें, ठीक है। अब हमारा लास्ट सेकंड क्वेश्चन है, यहाँ पर देखेंगे जरा ध्यान से। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत में डब्ल्यू एच ओ ग्लोबल, देखो जो केंद्रीय मोदी सरकार जी ने डब्ल्यू एच ओ के साथ मिल करके क्या बनाया, ग्लोबल सेंटर। ग्लोबल मतलब विश्व तौर पर सेंटर है फॉर ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल मतलब समझते हो पारंपरिक, यानी पुराने समय में जैसा होता था ट्रेडिशनल मेडिसिन, समझ गया ना, पुराने के समय के हिसाब से जब दवाइयाँ दी जाती थी, बिल्कुल उस तरह से एक ग्लोबल सेंटर बनाया जा रहा है। और ये बन रहा है दोस्तों जामनगर, जामनगर में, ठीक है, याद रखें गुजरात में आता है ये, तो सीधे आपको मैंने आंसर बता दिया कहाँ पर है, ठीक है, तो आप ये पढ़ सकते हो, गुजरात के जामनगर में बनाया जा रहा है, ठीक है, मैंने आपको बता दिया कि कैसे है। आखिरी प्रश्न दोस्तों दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना के संबंध में है, आपको बताना है कि दो ऑप्शन दिए हैं, इनमें से कौन से कथन सत्य है, एक, दो, दोनों या दोनों गलत है, ठीक है, रेडी है। अब देखिए ध्यान से, पहला है कि ये जो योजना है दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना, ये 25 सितंबर 2014 को आरंभ की गई दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना। आपको समझ में आ रहा हो, ग्रामीण कौशल यानी ग्राम के जो बंदे हैं, गांव के जो बंदे हैं, उनको कौशल देना ताकि वो नौकरी कर सकें, है ना, प्लेसमेंट के लिए है ये मेन, आप समझ गए होंगे, है ना, कौशल से यही मतलब होता है। तो भारत सरकार द्वारा वित्त पोषित, मतलब वित्त पोषित मतलब भारत इसमें फंड देती है, जब इसको फंड मिलेगा तब तो ये सिखा पाएगी और नौकरी दे पाएगी ना, फ्री में कैसे सिखाएगी। तो सरकार द्वारा वित्त पोषित एक राष्ट्रव्यापी, मतलब पूरे नेशनल लेवल पर चलता है, प्लेसमेंट लिंक्ड कौशल प्रशिक्षण कार्यक्रम है, पहला ऑप्शन। दूसरा है ये भारत सरकार के सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा चलाया गया कार्यक्रम है, ठीक है। तो आपको बताना इनमें से कौन सा सही है, केवल एक, दो, दोनों, ये दोनों, ये वाले। तो याद रखिए इसका केवल एक यानी ऊपर वाला सही है, बी दूसरा वाला गलत है। ये दोस्तों वाकई में एक ऐसा प्रोग्राम है जिसके तहत जो है नौकरियां दी जाती हैं खासतौर पर। अब इस प्रोग्राम का ध्यान सुनिए, इन्होंने कहा कि अगर हमने किसी को प्रशिक्षण दिया है, मान लो सौ लोगों को प्रशिक्षण दिया है, तो कोशिश ये होती है कि उसमें सत्तर लोग को तो प्लेसमेंट देना ही देना है, बस यही इसका काम है। और उसमें मेन जो है ग्रामीण लोगों को दिया लिया जाता है इसमें, ताकि उनकी, उनको अर्थव्यवस्था में उनकी भागीदारी हो, आगे बढ़े, गाँव विकास करे। मालूम है ना गांधी जी की यही है कि भाई जो भारत का विकास है वो गाँव के विकास से होगा, वही बात यहाँ पे कही गई है। समझ गए दोस्तों? तो आज के UPSC क्वेश्चन भी यहाँ पे खत्म होते हैं, करंट अफेयर भी यहाँ पे खत्म होता है। बैंकिंग अवेयरनेस मैंने आपको बताई दी क्या क्या हुआ, Paytm, HDFC, Mastercard, RBI सबको कंट्रोल कर रहा है, क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, एक्ट आपने सबने देख लिया, ठीक है। कैसा लगा वीडियो आप मुझे बता सकते हो, कोई भी डाउट हो तो आप इसमें कमेंट कर सकते हो। पीडीएफ आपको हम दे देंगे किसमें, टेलीग्राम चैनल पे, तो उसमें आप जाके देख लेना, लिंक भी वीडियो की वहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो आपने भी सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को सुरक्षित रहिए, दो गज की दूरी बनाए रखिए, कोरोना से बचे रहिए, है ना, और, और, और जो भी गाइडलाइंस है वो फॉलो करते रहिए, ठीक है दोस्तों। तो आपने भी सुना उसके लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।